अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ skin polish बनाने का मेथड शेयर करूंगी, किस तरह से आप parlor जैसी skin polish घर पर कर सकते हैं। जिन लोगों के साथ ये मसला होता है skin polish करने के बाद उनका कलर फेयर होने के बजाय डार्क हो जाता है, तो मेरी आज की वीडियो आप पूरी देखें। इसी मेथड से आप skin polish बनाएंगे तो कभी भी आपका कलर डार्क नहीं होगा। इंस्टेंट आपको वाइटनिंग में रिजल्ट मिलेगा, आपके चेहरे पर ग्लो आ जाएगा। skin polish बनाने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए वो मैं आपको बता देती हूँ और कितनी क्वांटिटी में आपने सब कुछ डालना है ये भी आप देखते जाएँ। सबसे पहले आपने क्लीन बाउल ले लेना है जिसमें हम skin polish बनाएंगे। बाउल हमेशा प्लास्टिक का होना चाहिए या फिर कांच का होना चाहिए। आपने कभी भी स्टील का बाउल या स्टील का स्पून नहीं लेना। मार्केट में इस तरह के मेयरिंग स्पून मिल जाते हैं skin polish बनाने के लिए, आप ये ले सकते हैं। अगर नहीं है आपके पास तो आप घर में प्लास्टिक का कोई भी स्पून है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पर Blesso की cream bleach ले रही हूँ, आप कोई सी भी आपके पास अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं। कोई सी भी आप bleach cream ले लें साशे वाली और इसी मेथड से आप बनाएं, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। थर्टी रुपीज़ का ये साशे आता है, इसमें आपको क्रीम मिलती है और साथ में इसका पाउडर मिलता है। skin polish में हम ऐड करेंगे soothing lotion, ये भी इसमें डलता है, आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे इसके। अगर आपकी स्किन पर रेडनेस हो जाती है skin polish करने से तो ये डालने से आपको कभी भी रेडनेस नहीं होगी, तो ये इसमें लाजमी डलना है। अगर आप ज़्यादा skin polish करते हैं तो फिर आप इसकी बॉटल लेकर रख लें, ये काफ़ी टाइम तक चलती है। और अगर आप ज़्यादा skin polish नहीं करते तो मार्केट में इसके साशे भी मिलते हैं, आप वो भी ले सकते हैं। तीस चालीस रुपये का एक साशे मिल जाता है, वो तीन से चार बार आप उससे skin polish कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन डल है, ड्राइनेस है आपकी स्किन के ऊपर और आपकी स्किन पर ग्लो नहीं है तो उसके लिए हम इसमें skin shiner ऐड करेंगे। saloons में जब हम skin polish बनाते हैं तो ये भी उसमें ऐड करते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसकी जगह पर ग्लिसरीन भी ऐड कर सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे aloevera gel. Aloevera gel बहुत ही अच्छी है, हर तरह की स्किन टाइप के लिए सूटेबल है। aloevera gel डालने से कभी भी आपका कलर डार्क नहीं होगा और हर तरह की स्किन को ये सूट करेगी। एक इसमें जाएगा वाइटनिंग कैप्सूल, एक साशे में सिर्फ एक ही कैप्सूल ऐड करेंगे हम। इसको ऐड करने से आपके skin polish के रिजल्ट्स डबल हो जाएंगे, बहुत अच्छा आपको वाइटनिंग इफेक्ट मिलेगा। ये आपने स्किप नहीं करना, इसको आपने लाजमी डालना है और एक से ज़्यादा नहीं डालना है इसको। अब आपके सामने मैं skin polish बनाऊंगी, आपने देखते जाना है कितनी कितनी मैं इसमें क्वांटिटी डाल रही हूँ। एक चीज़ इसमें और डलेगी वो मैं आपको बाद में बताऊंगी, जिससे आपको रिजल्ट्स बहुत ही अच्छे मिलेंगे इसके। तो चलिए अब skin polish बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने इसमें bleach cream ऐड कर देनी है। ये पूरा साशे मैं इसमें डाल दूंगी क्रीम का। अब ये सारा bleach powder आपने इसमें ऐड कर देना, एक साइड पर आप डाल लें। सारी चीज़ों को अभी नहीं मिक्स करेंगे हम, एंड पे सब कुछ मिक्स करेंगे। अब मैं इसमें डालूंगी soothing lotion. ये आप देख सकते हैं इसमें तीन चम्मच हैं, सबसे छोटा और ये सबसे बड़ा। मैं मीडियम साइज़ वाला चम्मच लूँगी, ये एक भरकर मैं इसमें डाल दूँगी। ये देखें, ये भी मैं एक साइड पर डाल दूंगी। अब मैं इसमें ऐड करूंगी skin shiner. जितना आपने soothing lotion लिया था उसकी आधी क्वांटिटी में आपने ये शाइनर डालना है। ये मैंने इसमें डाल दिया है skin shiner. अब मैं इसमें ऐड करूंगी aloevera gel. यही एक चम्मच आपने भरकर aloevera gel का इसमें डाल देना है।
ये मैंने डाल दी aloevera gel. अब इसमें मैं ये वाइटनिंग कैप्सूल डालूंगी, एक ही आपने डालना है, इसको मैं यहाँ से काट लूँगी और ये एक कैप्सूल इसमें डाल दिया। बहुत ही ज़बरदस्त ये skin polish बनेगी। अब आपने इसमें ऐड करना है एक टेबलस्पून आटा। जिस आटे की हम रोटी बनाते हैं वही वाला आपने आटा लेना है। एक टेबलस्पून आपने आटा ले लेना है। यहाँ पर मैंने डाल दिया एक चम्मच इसमें आटा। अब इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरह से आपके पास एक सॉफ्ट सा ब्रश होना चाहिए जिससे आप bleach को मिक्स करेंगे और उसी से अप्लाई कर लेंगे। आपने जब भी bleach बनानी है, skin polish बनानी है, आपने लास्ट में सारी चीज़ों की मिक्सिंग करनी है, क्योंकि जब हम सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं तो इसका प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। आपने bleach बनाने के बाद फ़ौरन से इसको स्किन पर अप्लाई कर देना है, इसको रखना नहीं है वरना इसका असर ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसको थोड़ा सा मिक्स किया है। आपने इसको इतना ज़्यादा भी मिक्स नहीं करना कि ये बहुत ज़्यादा फूल जाए। यहाँ पर मैं आपको अपने हाथ पर अप्लाई करके दिखाती हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं हल्के हल्के बाल भी हैं, तो देखते हैं ये bleach उसको गोल्डन करती है या नहीं। पंद्रह मिनट आपने skin polish को लगाना है अपनी स्किन के ऊपर ताकि आपको अच्छे रिजल्ट मिले। आपने इसको फेस पर लगाना है, मैं आपको हाथ पर लगा कर दिखा रही हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपने हाथ पर इस तरह से अप्लाई किया, सेंटर में नहीं लगाया ताकि आपको डिफरेंस नज़र आ सके कि इसके रिजल्ट्स कैसे हैं। पंद्रह मिनट के लिए मैं इसको छोड़ दूंगी। पंद्रह मिनट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ इसके रिजल्ट्स कैसे हैं। पंद्रह मिनट हो चुके हैं मुझे skin polish apply किए हुए। बाकी की skin polish मैंने फेस पर अप्लाई कर ली थी। फेस पर मुझे बहुत अच्छे इसके रिजल्ट्स मिले थे। अब मैं हाथ पर आपके सामने रिमूव करके दिखाती हूँ इसके रिजल्ट्स कैसे आए हैं। Skin polish को रिमूव करने से पहले आपने इसकी थोड़ी सी मिक्सिंग करनी है, क्योंकि skin polish फूली होती है तो आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। एक मिनट आपने इसकी मिक्सिंग करनी है, उसके बाद हम इसको रिमूव करेंगे। Skin polish जब भी आप अप्लाई करें तो आप इसकी थिक लेयर लगाया करें, क्योंकि फेस के जो साइड पे बाल होते हैं वो अच्छे से गोल्डन तभी होते हैं जब आप इसकी थिक लेयर लगाते हैं। Bleach के रिजल्ट्स भी आपको तभी मिलते हैं जब आप इसकी थिक लेयर लगाएंगे। आपने इस तरह से ये स्पंज ले लेना, मार्केट से आराम से मिल जाता है। इसको आपने गीला कर लेना है, उसके बाद आपने इसको अच्छी तरह से ऐसे निचोड़ लेना है। उसके बाद मैं आपको साफ़ करके दिखाती हूँ। अब तो यहाँ पर मैंने इसको रिमूव कर दिया। रिजल्ट आप देख सकते हैं कितनी स्किन स्मूथ हो गई है, वाइटनिंग में रिजल्ट मिला है। यहाँ से सारे बाल गोल्डन हो गए हैं, यहाँ से आप देख सकते हैं डिफरेंस। तो यहाँ पर मैं अपनी वीडियो को एंड करती हूँ। वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरी वीडियो को लाइक भी करें, दूसरों तक शेयर किया करें। मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।